नान्गेली की कहानी के अनुसार 19वीं सदी में Travancore में जातिवाद बहुत घिनौने रूप में मौजूद था। उच्च जाति के लोग Dalit महिलाओं को उनके ब्रेस्ट नहीं ढकने देते थे और यदि कोई ढकती थी तो उसको Breast Tax देना होता था। इस अपमानजनक उत्पीड़न के खिलाफ नान्गेली नामक एक महिला खड़ी हुई जिसने अपने स्तन ढकना शुरू किए, जिसके बाद उससे टैक्स वसूली करने वाले उसके घर पर आ धमके और जबरन टैक्स मांगने लगे। वो अंदर जाती है और अपने स्तन काटकर केले के पत्ते पर रखकर उस टैक्स कलेक्टर को दे देती है कि जब ब्रेस्ट ही नहीं होंगे तो Breast Tax कैसा। कलेक्टर घबरा के भाग जाता है, नान्गेली खून बहने से मर जाती है, फिर उसका पति भी उसकी चिता में कूदकर अपनी जान दे देता है। नान्गेली के इस बलिदान के बाद राजा अपने इस क्रूर टैक्स को बंद कर देता है। तो यह हुई नान्गेली की कहानी। सच्ची है या झूठी है? जब इसका उत्तर खोजा तो पता चला कि यह एक काल्पनिक कहानी है जो कि सी राधाकृष्णन ने लिखी थी। 2007 में यह द पायनियर में पब्लिश हुई, फिर यह आर्टिस्ट मुरली तक पहुंची। उन्होंने इसे सच घोषित करते हुए इस पर पेंटिंग बनाई और उसके बाद Times of India, the Hindu और बीबीसी आदि नामचीन मीडिया संस्थानों ने भी इसे सच की तरह प्रचारित किया और हिंदुओं को कोसने का एक और नया मसाला तैयार हो गया। ध्यान दीजिएगा, जो भी इसे सच्ची कहानी बताकर पेश करते हैं उनमें से कोई भी इसका कोई समकालीन ऐतिहासिक साक्ष्य नहीं देते। कहानी करीब 200 साल पहले की बताते हैं और जिस किसी किताब का हवाला देंगे भी वो 20-50 साल पुरानी होगी और उसमें भी कोई समकालीन साक्ष्य नहीं होगा। बस यही कहते मिलेंगे कि ऐसा माना जाता है, ऐसा सुना जाता है। हद तो यह है कि जिसने नान्गेली की कहानी लिखी, पता चला कि वो भी यह कह चुका है कि मेरी कहानी काल्पनिक है।
The name Nangeli has given by my hands, my writings. The first name Nangeli was appeared in my story that filed by um, uh, filed for the Pioneer. I prepared this story only on the basis of folk tale, not on the not not uh, considered my, uh, anything related with historical document. There is no historical documentation in it. I used only this folk tale.
तो नान्गेली के फर्जी किस्से की बात तो यहीं खत्म हो जानी चाहिए, हिंदुओं पर कीचड़ नहीं उछालनी चाहिए। लेकिन हिंदुओं को कोसने के आदी हो चुके लोग अकल की बात कहाँ मानते हैं। तो हम भी खोजते रहे कि हो सकता है कहीं कोई थोड़ी बहुत सच्चाई हो। जैसे मुरली जैसे लोग इसे फिर भी काल्पनिक मानने को तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि जिस गांव की नान्गेली बताई जाती है वहां के कुछ लोग मानते हैं कि ऐसा हुआ था।
अब मानने को तो लोग यह भी मानते हैं कि धरती शेषनाग के फन पर टिकी है, मानते तो लोग यह भी हैं कि धरती गोल नहीं चपटी है, तो मानने का क्या करें, सबकी मान्यताओं को सच मान ले। लेकिन फिर भी हमने इसलिए खोजा कि पता तो चले कि यह मानना भी क्यों और कब से शुरू हुआ कि ऐसा कोई Breast Tax लिया जाता था। तो जब और खोजा तो पता चला कि उन्नीस सौ सत्तावन में एन आर कृष्णा द्वारा Ezhva then and today नामक एक किताब लिखी गई जो Ezhva जाति के ऊपर थी। इसी किताब में इस तरह का एक दो चार लाइन का छोटा सा किस्सा बताया गया था। हालांकि ऐतिहासिक साक्ष्य उसमें भी नहीं था। यानी या तो उन्होंने किसी एंटी Hindu मानसिकता से ग्रसित होकर काल्पनिक किस्सा लिख दिया, या हो सकता है कि उन्होंने भी कहीं से ऐसा कुछ सुना हो। तो उन्होंने कहां से सुना होगा इस बारे में और खोजा। इसके और पहले का जो हमें मिला वो था उन्नीस सौ सैंतीस की किताब Travancore Tribes and Caste volume one में। हालांकि इसमें भी कोई ऐतिहासिक साक्ष्य नहीं मिला, बस कहा सुना किस्सा ही मिला। आइए उस किस्से को देखते हैं। इसके पेज नंबर 165 पर उन्होंने एक सुने सुनाए किस्से के हवाले से बताया कि उस इलाके की मलयारियन नामक जनजाति पर वहां का राजा एक पोल टैक्स लगा रखा था, जिसे पुरुषों के मामले में थल्लाकरम और महिलाओं के मामले में मुलाकरम कहा जाता था। अब आपको बता दें कि थल्लाकरम का मलयालम भाषा में अर्थ होता है हेड टैक्स और मुलाकरम का अर्थ होता है Breast Tax. शायद यहीं से आज के एजेंडेबाजों को यह आइडिया आया होगा। लेकिन आप कोई कंफ्यूजन में ना पड़िए, असल में यह पोल टैक्स था जिसे अक्सर हेड टैक्स भी कई लोग कहते हैं। जो भी व्यक्ति काम करने लायक हो जाता था उसको यह देना ही होता था। यह पुरुषों से ज्यादा और महिलाओं से थोड़ा कम लिया जाता था, तो कैलकुलेशन में आसानी के लिए दोनों के लिए इसका नाम अलग-अलग कर दिया। जैसे पुरुषों के लिए इसे थलाकरम के अलावा मीशाकरम भी बोला जाता था, जिसका अर्थ होता है मस्टाश टैक्स यानी मूछ टैक्स। लेकिन यह मूछ रखने या ना रखने के लिए नहीं था, यह नाम में मीशा यानी मूछ केवल पुरुष की पहचान के लिए है। ऐसे ही मुलाकरम में मुला यानी कि ब्रेस्ट बस स्त्री की पहचान के तौर पर है, ना कि इसलिए कि इसका ब्रेस्ट के ढकने या ना ढकने से कोई लेना देना था। इसे ऐसे समझिए जैसे आप किसी पब्लिक शौचालय में जाते हो और वहां अक्सर दरवाजे पर सिंबल बने होते हैं, एक पैंट वाला, एक स्कर्ट वाला, या एक गंजा, एक चोटी वाला। इसी से सब समझ जाते हैं कि पुरुष को कहाँ जाना है और स्त्री को कहाँ। क्या कोई कहता है कि स्कर्ट वाले सिंबल का अर्थ है कि बस स्कर्ट वाली महिलाएं इसमें जाएंगी, पैंट वाली नहीं, वे दूसरे में जाएंगी? कोई नहीं कहता। हम सब जानते हैं कि इनका चोटी रखने या स्कर्ट पहनने से कोई लेना देना नहीं है। चोटी या स्कर्ट तो बस महिलाओं की पहचान के लिए है। ऐसे ही सामान्य सिर व पैंट पुरुष की पहचान के लिए। अंदर जाकर काम दोनों को एक ही करना है। कुछ ऐसा ही उन टैक्सों के नाम के साथ था। उनका सिर, मूछ या ब्रेस्ट ढकने या ना ढकने से, रखने या ना रखने से कोई लेना देना नहीं था। यह बस पुरुष और महिला की पहचान के लिए जोड़े गए शब्द थे। देना दोनों को पोल टैक्स ही था।
और इस बुक में भी इस टैक्स के जिक्र के साथ ही यह बात स्पष्ट लिखी हुई है कि मुलाकरम हेड टैक्स था, तो क्लियर है कि इसका ब्रेस्ट को ढकने या ना ढकने से कोई लेना देना नहीं था, लेकिन कुछ लोग फिर भी भ्रम उत्पन्न करते हैं। आगे इस किताब में लिखा है कि सुना जाता है मुलाकरम और थलाकरम नामक यह टैक्स बड़ी दुखद परिस्थितियों में खत्म हुआ। एक बार जब राजा का एजेंट थलाकरम लेने गया तो एक मलयारयन पुरुष ने भुगतान करने में असमर्थता जताई, लेकिन एजेंट ने भुगतान पर जोर दिया। इससे वहां के मलयारयन इतने क्रोधित हुए कि उन्होंने उस आदमी का सिर काटकर उस एजेंट के सामने रख दिया और कहा, यह रहा तुम्हारा थलाकरम। कुछ इसी तरह एक महिला ने भी जब मुलाकरम के भुगतान में असमर्थता की गुहार लगाई, किंतु एजेंट फिर भी अड़ा रहा, तो महिला का एक स्तन काटकर उसके सामने रख दिया और कहा गया, यह रहा तुम्हारा मुलाकरम। इस घटना को जानकर राजा एजेंट के अविवेक पर बहुत क्रोधित हुआ और उसने इसे तुरंत बंद करने का आदेश दिया। अब आप जरा भी विवेक का इस्तेमाल करेंगे तो आपको उस दौर का यह कहा सुना किस्सा साफ फर्जी लगेगा, लेकिन कुछ लोगों को यह किस्सा फिर भी सच्चा लग सकता है जिनके दिमाग में कुछ एजेंडे सेट हैं। तो ऐसे लोगों से विनम्र निवेदन है कि वे राजा को गरियाने से पहले उस पीड़ित महिला के समाज को गरियाएं, क्योंकि इस किस्से में टैक्स देने में असमर्थ उस आदमी ने अपना सिर नहीं काटा, ना ही उस महिला ने खुद अपना स्तन काटा, ना ही टैक्स वसूलने वालों ने काटा, बल्कि खुद उनके समाज के लोगों ने ही यह सब कुछ किया और वो भी उनकी सहमति के बिना। तो निष्कर्ष निकलेगा कि उस दौर में उनका समाज ही बहुत बर्बर और मूर्ख था, जो टैक्स का विरोध भी इस तरह कर रहे थे कि पीड़ित को ही और पीड़ा देकर बल्कि उसकी हत्या तक करके वे अपना विरोध जताते थे। लेकिन इस जानकारी पर नान्गेली की रट लगाने वालों की बोलती बंद हो जाएगी। वहीं अगर लिखा होता कि उसने स्तन खुद काटा या राजा के लोगों ने काटा, तब आप इनका ड्रामा देखते। लेकिन अब जो अगली जानकारी है वो एंटी हिंदू एजेंडेबाजों को ना तो निगलते बनेगी और ना उगलते बनेगी। इस किस्से में जो समुदाय इस टैक्स से पीड़ित है, जिस महिला का स्तन कटा है, उसकी जाति मलायारयन लिखी है। यह मलायारयन होते कौन है, यह जानने के लिए आप इस किताब के पेज नंबर 161 से लेकर 164 तक पढ़ लें। पता चलेगा यह लोग उच्च जाति के हिंदू माने जाते थे, यह खुद को ब्राह्मण बताते हैं, गौतम ऋषि और अहिल्या के वंशज माने जाते हैं और यह परशुराम जी की भक्ति भी करते थे। तो अब क्या माना जाए? अगर कहानी सच्ची माने तो अत्याचार तो ब्राह्मणों पर हो रहा था, पीड़ित तो ब्राह्मण हुए, जबकि एजेंडेबाज तो ब्राह्मणों को ही शोषक बताते रहते हैं। गनीमत है कि लिख दिया कि उनकी जाति ब्राह्मण थी। यहीं अगर लिखा होता कि वे शूद्र या चांडाल माने जाते थे तो इस किस्से पर भी ये लोग पूरे हिन्दू धर्म पर कीचड़ उछालने लगते, लेकिन यहाँ उनकी जाति ब्राह्मण लिखी है तो अब ऐसे लोग इस किस्से पर अपनी आंख और चोंच दोनों बंद कर लेंगे।
चलिए फिर से मूल मुद्दे पर आते हैं। इस किताब में भी कहीं यह नहीं लिखा कि किसी महिला को ब्रेस्ट ढकने पर कोई रोक या कोई टैक्स रहा हो, और यह किताब भी किसी आम लेखक की नहीं है, बल्कि पद्म भूषण से सम्मानित एल ए कृष्णा अय्यर की है। यह और इनके पिता दोनों ही बहुत विख्यात एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे और इन्होंने Travancore की जातियों और जनजातियों के ऊपर विस्तार से अध्ययन किया था, जिसके बाद इन्होंने उन पर दो किताबें लिखी, the Travancore tribes and caste volume one and volume two. इनका काम इन जातियों और जनजातियों के अध्ययन के लिए विश्व भर में विशेष स्थान रखता है। तो समझाने की बात यह है कि यदि इतने बड़े विद्वान के दौर में या उससे पहले के दौर में ऐसी कोई कुप्रथा रही भी होती या ऐसी कोई सुनी सुनाई कहानी भी होती तो भी यह उसका जिक्र अपनी किताब में जरूर करते। जैसे इन्होंने सिर काटने और स्तन काटने की कहानी भी सुनी सुनाई बातों से ही ली थी, लेकिन फिर भी उनकी पूरी किताब में ऐसे किसी टैक्स का कोई जिक्र नहीं है जो ब्रेस्ट को ढकने के लिए देना पड़ता हो। तो आप समझ सकते हैं कि कहानी इस समय तक तो नहीं बनाई गई थी। चलिए मान लिया कि टैक्स ब्रेस्ट ढकने पर नहीं था, मान लिया कि सिर काट के देना या ब्रेस्ट काट के देना भी बढ़ा चढ़ाकर बनाए गए किस्से होंगे, लेकिन इनकी किताब में यह तो लिखा ही है कि राजा कुछ जातियों का बहुत शोषण करता था, तो यह जातिगत शोषण तो सच्चा माना जाएगा, राजा तो अत्याचारी माना जाएगा ना। तो ऐसा कुछ सोचने से पहले जरा ध्यान दें कि इस किताब में भी राजा के शोषण और टैक्स वसूली के जो किस्से बताए हैं वे खुद से देखे हुए नहीं हैं, सुने सुनाए हैं या एक अन्य किताब से जुटाए गए हैं। वह अन्य किताब है 1883 में प्रकाशित हुई Native Life in Travancore, और जब आप उस किताब के लेखक के बारे में जान लेंगे तो समझ पाएंगे कि जाति आधारित शोषण और क्रूरता के ये सुने सुनाए किस्से उस इलाके में कैसे और कहां से आए। तो आइए उस किताब के बारे में जानते हैं। उस किताब के लेखक थे श्रीमान सैमुअल मतीर, जो कि एक ईसाई मिशनरी थे। यह 30 साल तक दक्षिण भारत के इस इलाके में अपने मिशन के लिए जी जान से लगे रहे, इसलिए इनकी याद में वहां एक चर्च भी बनाया गया है। तो इनका मिशन क्या था? मिशन था लोगों का ईसाइयत में धर्मपरिवर्तन कराना। संभवतः इन्होंने ही पहली बार Travancore के एक दुष्ट राजा का जिक्र किया जो अपने इलाके के मलयारियन जाति के लोगों का बहुत शोषण करता था। यह वर्णन पेज नंबर 78 पर आपको मिल जाएगा इनकी बुक के। इस राजा को वे विलेन क्यों बना रहे थे, इसका क्लू आपको अगले ही पेज पर उन्हीं की बुक में मिल जाएगा, जहां यह एक किस्सा बताते हैं कि 1849 में इसी इलाके में ईसाई मिशनरी हेनरी बेकर आए थे। उन्होंने कई जनजातियों को ईसाई बनाया, लेकिन उन्हें सबसे ज्यादा प्रतिरोध झेलना पड़ा इसी राजा के इलाके में। तो इसी से समझा जा सकता है कि तब इस इलाके के लोग एकजुट थे, अपने धर्म और संस्कृति पर अड़िग थे, इसलिए वे आसानी से ईसाई नहीं बन रहे थे।
अब जहाँ ऐसी एकजुटता होगी, वहाँ फूट डालने के लिए ज़्यादा मात्रा में और ज़्यादा समय तक झूठे किस्से फैलाने पड़ेंगे और ज़्यादा बड़े लालच देकर लोग अपनी ओर करने पड़ेंगे। तो ऐसा ही मिस्टर हेनरी बेकर ने किया। कुछ ही वर्षों में उन्होंने कई मलयारियन को ईसाई बना लिया, लेकिन अभी औरों को भी बनाना था, तो यही काम और तेज़ी से करने के लिए कई और फर्जी किस्से फैलाने थे। तो इसी काम को सैमुअल मतीर ने भी आगे बढ़ाया। इन्होंने भी यही दर्शाने का प्रयास किया कि भारत के लोग बहुत अंधविश्वासी, अज्ञानी, पिछड़े और भेदभाव करने वाले हैं। केवल हिंदू ही नहीं, मुसलमानों के लिए भी उन्होंने ऐसा ही लिखा। हिंदुओं को तो शैतान के उपासक तक लिखा। तो इस सब अज्ञानता, पिछड़ेपन और अत्याचार से मुक्ति का बस एक ही उपचार था, ईसाई हो जाना। यह सब आप उनकी इस किताब में पढ़ सकते हैं। उनकी किताब ही उनके एजेंडेबाजी का प्रमाण है। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि ऐसे मिशनरियों द्वारा यहाँ का राजा दुष्ट क्यों घोषित किया जाएगा और यहाँ घोर जातिवाद, अत्याचार क्यों दर्शाया जाएगा। आज लोग ऐसे लोगों के हवाले से हिन्दू धर्म और संस्कृति को कोसते हैं और इनकी बातों को ऐतिहासिक प्रमाण बताते हैं। लेकिन गनीमत यह रही कि घटियापन के स्तर में तब के यह एजेंडेबाज अपने आज के वैचारिक वंशजों के बराबर गिरे हुए नहीं थे, इसलिए उन्होंने भी नान्गेली या हांडी झाड़ू जैसी कहानी नहीं रची। हाँ, जो एंटी हिंदू एजेंडेबाज भीम मीम याराने की बात करते हैं, वे भी ये भी जान लें कि इस किताब में यह भी लिखा है कि इन पीड़ित लोगों पर अत्याचार करने वालों में अकेला वो राजा नहीं है, बल्कि उनके पड़ोसी भी हैं जो कि मुसलमान हैं। वे भी उन पर खूब अत्याचार करते थे, लेकिन एजेंडेबाजों को केवल राजा का ही अत्याचार दिखेगा क्योंकि वो हिंदू है। तो सैमुअल मतीर की किताब भी नान्गेली के किस्से को फर्जी साबित करती है। कैसे? क्योंकि नान्गेली का किस्सा 19वीं सदी का ही बताया जाता है और Travancore का ही बताया जाता है, और यह किताब भी उसी इलाके के लोगों पर है, उसी सदी की है और उसके अंतिम दशकों में लिखी गई है। तो अगर उस इलाके में उस दौर में ब्रेस्ट ढकने पर कोई टैक्स लिया जा रहा होता, कोई नान्गेली स्तन काट कर मरी होती, तो यह महोदय तो उस बात को और बढ़ा चढ़ाकर लिखते। सच्ची तो छोड़िए, अगर कहीं सुनी बात भी इन्होंने सुनी होती तब भी उसे यह सच की तरह लिखते, और तो और इनके दिमाग में भी अगर कोई ऐसा आइडिया आ जाता तो भी यह ऐसा फर्जी किस्सा रचकर उसे सच के तौर पर लिख देते। लेकिन उन्होंने भी ऐसा कुछ नहीं लिखा, यानी दूर दूर तक ऐसा कोई किस्सा तब मौजूद नहीं था। यहाँ यह भी ध्यान रहे कि उस सदी में ब्रिटिश सत्ता, ऐसे विदेशी मिशनरी और इनसे बिके हुए तथाकथित स्वदेशी समाजसेवी सब पूरे जोर शोर से भारत में एंटी हिंदू प्रोपेगेंडा फैला रहे थे। आर्यन इन्वेजन थ्योरी का भ्रम, उत्तर दक्षिण का बैर, वेदों का अपमानजनक ट्रांसलेशन, भारतीय शिक्षा व्यवस्था का अंत, उद्योगों की बर्बादी आदि अनेकों काम किए जा रहे थे ताकि भारतीय आपसी फूट, हीन भावना और गुलामी की मानसिकता से भर जाएं। और यह सब मैं अपने कोई मनमर्जी से नहीं बता रहा हूं इन लोगों की तरह। आप मैकाले का मोटिव पता कर लें, मैक्स मूलर के पत्र पढ़ लें, जोसेफ बोर्डन की विल देख लें, ऐसे अनेकों लोग थे। और प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के बाद तो इन्होंने अपना काम और तेजी से किया। यह सब इतिहास का हिस्सा है, आप पढ़ सकते हैं।
इसी का एक हिस्सा दक्षिण भारत में हेनरी बेकर और सैमुअल मतीर जैसे मिशनरी भी थे। समय के साथ इनके बोए बीज वहाँ रंग लाए और कई नए फर्जी किस्से सच के तौर पर प्रस्तुत किए जाने लगे। नतीजतन कुछ आम लोगों को वे सच लगने लगे। उन्हें लगने लगा कि हो सकता है कि 20-50 साल पहले ऐसा होता रहा होगा। इसलिए 1930 का समय आते आते अतीत का वो राजा दुष्ट घोषित हो गया। मुलाकरम और थलाकरम लेने और फिर सिर और स्तन काटने पर उसके बंद होने की कहानी भी कही जाने लगी, जो कि सैमुअल मतीर के समय तक तो नहीं थी, लेकिन बाद के समय में गढ़ ली गई। और फिर यह कहानी एल कृष्णा ने भी सुनी और अपनी किताब में दर्ज की। गौरतलब है कि तब तक भी, यानी कि 1930 आने तक भी ब्रेस्ट पर टैक्स और खुद से स्तन काटने की कहानी नहीं बनी। पीड़ित की जाति भी अभी तक मलयारयन ही रही, लेकिन आज़ादी के बाद उन्नीस सौ सत्तावन में लिखी किताब ने पीड़ित की जाति बदल के Ezhva कर दी। कहानी में भी बहुत कुछ बदल दिया। फिर समय के साथ और बदलाव हुए और अंततः 21वीं सदी में नान्गेली की कहानी के रूप में यह हमारे सामने पेश की गई। यही एक और जानकारी साझा करना चाहूँगा। जिस दौर और जिस इलाके की यह एजेंडेबाज बात करते हैं, तब वहाँ शरीर का ऊपरी भाग ना ढकना बहुत आम सी बात थी। तापमान के कारण उनके पहनावे में महिला और पुरुष दोनों ही शरीर का ऊपरी भाग अक्सर नहीं ढकते थे। इसमें यह भी स्पष्ट कर दें कि ब्राह्मण महिलाएँ भी ऐसे ही रहती थीं, ताकि कोई ये ना कहे कि जाति के आधार पर यह चलन कर रखा था। रानियाँ भी ऐसे ही वेशभूषा रखती थीं और यह बात कई तस्वीरों से, दस्तावेजों से स्पष्ट हो जाती है, जैसे सत्रहवीं सदी के दक्षिण भारत आए डच यात्री जोहान न्यूहॉफ की किताब में इसका जिक्र हमें मिलता है। प्राचीन भारत में भी कई जगह ऐसा था। आप सांची में अशोक और उनकी पत्नियों की मूर्तियाँ देखिए, कर्नाटक में मिली राया अशोक देखिए जो करीब 2000 साल पुरानी है, इसमें भी किसी की छाती ढकी हुई नहीं है। अभी के समय में भी देखें तो न केवल भारत बल्कि कई देशों में ऐसे चलन रहे हैं जहाँ महिलाएँ स्वेच्छा से छाती नहीं ढकती। समझाने का मतलब यह है कि छाती न ढकना किसी का पिछड़ापन या उत्पीड़न नहीं था, वहां का कल्चर था। रानी भी ऐसे ही रहती थी और तथाकथित उच्च जाति की महिलाएँ भी। Breast Tax के झूठ को उजागर करता एक बहुत ही अच्छा वीडियो है जिसे उसी जाति Ezhva जाति की एक बहन ने बनाया है जिसकी Nangeli बताई जाती है। उसमें इस पर बहुत अच्छी जानकारी दी है और यह भी बताया गया है कि दक्षिण भारत में तो कुछ जगह छाती ढकने को अपमानजनक तक माना जाता था, लेकिन यह सारी बातें आपको एजेंडेबाज नहीं बताएँगे। तो दक्षिण भारत के इस Breast Tax और Nangeli के किस्से का सारांश यह है कि जब 1849 में ईसाई मिशनरी हेनरी बेकर वहाँ आए, तब तक उस इलाके के लोगों को आपस में कोई दिक्कत नहीं थी, इसलिए उन्होंने इन धर्म परिवर्तन कराने वाले एजेंडेबाजों को नकार दिया, इनका विरोध किया। इसके बाद इन लोगों ने जहर फैलाना शुरू किया, राजा को बदनाम करना शुरू हुआ, शोषण के किस्से बनाए गए, लालच दिए गए, नतीजतन कईयों का धर्म परिवर्तन करा लिया गया। यह सब 1883 तक अच्छे स्तर पर हो चुका था और इन सब बातों का प्रमाण आप सैमुअल मतीर की किताब में देख सकते हैं।
आगे यह किस्से और बढ़े और 1930 का दशक आते आते सिर काट कर देने और स्तन काट कर देने वाला बेतुका सा किस्सा भी जुड़ गया। हालांकि तब भी यह किस्सा नहीं बना कि टैक्स स्तन ढकने पर था। आजादी के बाद और बड़े कलाकार आए, उन्होंने सिर काट के देने का किस्सा तो पूरा ही हटा दिया, बाकी आधा किस्सा रख लिया और उसमें भी बदलाव कर दिया कि स्तन काटा उसी की जाति के लोगों ने था, लेकिन लिख दिया कि महिला ने खुद काटा। टैक्स काम करने योग्य महिला से लिया जाता था, लेकिन लिख दिया कि टैक्स स्तन ढकने के लिए लगता था और महिला की जाति भी बदल दी। बाद में इसमें लड़की का नाम भी जोड़ दिया नान्गेली, और इसके मरने की कहानी भी जोड़ दी और इसके पति की आत्महत्या की कहानी भी जोड़ दी। मतलब राजा था सन 1800 से 1850 के बीच के समय का, लेकिन तब किसी को पता नहीं चला कि उसने ब्रेस्ट टैक्स लिया। 1849 में हेनरी बेकर आया, उसे भी पता नहीं चला। 1883 तक सैमुअल मतीर को भी पता नहीं चला। 1930 तक विख्यात एंथ्रोपोलॉजिस्ट एल कृष्णन अय्यर को भी ऐसा कुछ नहीं पता चला, क्योंकि ऐसा कोई इतिहास था ही नहीं। किंतु हिंदुओं को बदनाम करने के लिए इतिहास से क्या लेना देना। कल्पना को ही इतिहास बनाने वालों ने उन्नीस सौ सत्तावन में गढ़े गए दो चार लाइन के काल्पनिक किस्से को धीरे धीरे 2007 तक और मिर्च मसाला लगाकर पूरी कहानी बना दिया। फिर इस कहानी को सच के तौर पर पेश करके एजेंडेबाजों ने इसके आधार पर पूरे धर्म, समाज और इतिहास पर लांछन लगाना शुरू कर दिया। आम आदमी को लगता है कि इस किस्से के तो कई सारे ऐतिहासिक प्रमाण होंगे, तभी तो बड़े-बड़े मीडिया हाउस, शिक्षण संस्थान, नेता और तथाकथित विद्वान भी इसका जिक्र करते हैं। असल में होना तो यही चाहिए कि जब आप किसी के धर्म पर, समाज पर इतना घटिया आरोप लगा रहे हों तो उसके बहुत ठोस प्रमाण आपके पास होने चाहिए। लेकिन हिंदू शायद एकमात्र ऐसा समाज है जिसे कोई फर्क नहीं पड़ता, सोया पड़ा रहता है। तभी तो मुरली जैसे लोग मुंह छुपाने की बजाय पूरी बेशर्मी से यह तक मांग करते हैं कि सरकार इस फर्जी किस्से को इतिहास की किताबों में जगह दे, ताकि हमारी आने वाली नस्लें इसे सच मानकर एक दूसरे से बैर करती रहें। संभवतः ऐसा हो भी जाएगा, क्योंकि जब आरोप लगाने वाले हद दर्जे के कुटिल हों और लगवाने वाले हद दर्जे के नाकारा, तो ऐसे फर्जी किस्से भी इतिहास का रूप ले ही लेते हैं।
नान्गेली, कभी मन करे तो इस महिला का नाम इंटरनेट पे टाइप कीजिए, गूगल पे, उसकी कहानियां पढ़िए। 1802 1803 की कहानी है। ये लड़की Ezhva जाति से थी, जो कि Dalit जाति थी, निम्न जाति थी। और इस जाति की महिलाओं के लिए ज़रूरी था कि वो जब पब्लिक प्लेस में चलें तो अपना शरीर का ऊपरी हिस्सा खुला लेके चले, कपड़ा उसके ऊपर ना रखें। इस लड़की से बर्दाश्त नहीं हुआ कि इससे जब टैक्स मांगा गया, इसने टैक्स देने से मना कर दिया और ये कहा कि मैं तो अपने शरीर को ढक के चलूंगी। बहुत विरोध हुआ, उच्च जातियों की तरफ से विरोध होने लगा कि ये क्या सिस्टम है, ये तो निम्न जातियां इस तरह से बर्ताव करेंगी तो हमारा उच्च होने का मतलब क्या रहेगा। टैक्स ऑफिसर गया, कई कहानियाँ हैं, कुछ कहानियाँ हैं कि टैक्स ऑफिसर गया, उसके साथ में बहुत सारे लोग थे जो गुंडा टाइप के लोग थे, जो टॉर्चर करने के लिए गए थे, और वहाँ जाके इतना उसको मतलब परेशान किया गया, हरास किया गया। अंत में ये महिला अपने घर के अंदर गई। उस महिला ने क्या किया कि चाकू से अपने स्तनों को काट के उस पात्र पर रख के सामने पेश किया। इतना खून बहा कि उसके कुछ घंटे में उसकी मौत हो गई।
और जब इस महिला को जलाया गया तो कहने वाले कहते हैं, कुछ इतिहासकार मानते हैं, कुछ नहीं मानते हैं, कि इसके पति ने भी चिता में कूद के अपनी जान दे दी। Kerala के जिस इलाके में ये महिला थी उस इलाके में आज लगभग उसकी पूजा होती है। आज भी वो घर वैसा का वैसा है, कुछ टूरिस्ट लोग जाते हैं देखने के लिए।